इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही आसान सी बुनाई लेकर के आई हूँ। तो आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर बना सकते हो। बहुत ही प्रिटी डिजाइन है, तो वीडियो पूरी देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा ये डिजाइन। अगर आपको पसंद आएगा तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं फोर के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको इसमें थ्री एक्स्ट्रा फंदे रखने हैं। तो जैसे कि देखिए मैंने यहाँ पर नाइनटीन स्टिचेस डाले हैं। अब चार से गुणा करके सोलह और प्लस उसमें थ्री करके नाइनटीन फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली रो सीधी तरफ से, चार रो में डिजाइन पड़ता है तो आप चारों चारों रो ध्यान से देखिएगा। पहली रो सीधी तरफ से, रो वन Right side से क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा बना लिया, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ। अब आगे वाले दो फंदे देखिए वन टू, यहाँ दो फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे और ये हम उल्टा बनाएंगे। देखिए Right side है ये, पहला फंदा तो एच स्टिच है उसको सीधा उतार लिया, उसके बाद दो फंदों का एक फंदा बनाया इकट्ठा उल्टा, फिर धागा पीछे ले जाएंगे। अब आगे वाला जो फंदा है यहां से देखिए एक फंदा, इसके हम तीन फंदे बनाएंगे। तो इसको इस तरह से किया, ये एक बार सीधा बनाया, फिर धागे को घुमाया, फिर वापिस से इसको सीधा बनाएंगे। तो ये हमने एक से तीन फंदे यहां पर बना लिए। धागा अपनी तरफ करेंगे और आप आगे वाले तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। वन टू थ्री, तीनों फंदे हमने इकट्ठे बनाने हैं उल्टे, और अब इसको उतार देना है सिलाई से। अब देखिए ये दो फंदे छोड़कर यहां से हम यही रिपीट करेंगे, यही चार फंदे हम रिपीट करते जाएंगे। तो क्या करेंगे देखिए, पहले हम एक के तीन फंदे बनाएंगे। ये इस तरह से सीधा बनाया, धागे को घुमाया, फिर से इसको सीधा बनाएंगे। तो ये हमने बना लिए एक से तीन फंदे यहाँ पर। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। अब आगे वाले तीन फंदों का हम एक फंदा बनाएंगे और ये हम उल्टे बनाएंगे। तो यही चार फंदे पूरी रो में हम रिपीट करेंगे। फिर से देख लीजिए, एक के तीन फंदे बनाएंगे, इस तरह से धागे को घुमाया, फिर इसको सीधा बनाया, फिर धागा अपनी तरफ, और अब तीन फंदों को एक साथ हमने इकट्ठा बनाना है उल्टा। तीन का एक फंदा हमने यहाँ पर करना है। तो देखिए पूरी रो हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। ये ये देखिए अब फिर से हम यहाँ पर लास्ट में आपके पास चार फंदे बचेंगे, तो इसमें पहले हम एक के तीन फंदे बना लेंगे। धागे को घुमाया, फिर एक के तीन फंदे यहाँ पर बना लिए, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए शुरू में हमने यहाँ पर दो फंदों का एक फंदा किया था, तो लास्ट में भी आपके वैसे ही चलेगा। तब फिर आपका ये डिजाइन यहाँ पर भी आधा होगा, यहाँ पर भी आधा, तो अब आपका डिजाइन पूरा बनेगा। फिर ये तो यहाँ पर देखिए दो फंदे हम एक साथ बनाएंगे उल्टे, और धागा पीछे करके लास्ट का फंदा हम सीधा बना लेंगे। तो ये पहली रो हो गई Right side से। अब रो टू पर आ जाइए wrong side से, तो रो टू wrong side से ये हम पूरी उल्टी बनाएंगे। इस रो को हम उल्टा बनाएंगे और इसके बाद रो फोर भी हम wrong side से उल्टी बनाएंगे। रो वन और रो फोर हमने उल्टी बनानी है।
अब रो थ्री पर आ जाइए Right side से, थर्ड रो सीधी तरफ से। तो इस रो को देखिए पूरा हम सीधा बनाएंगे, इसको सिंपल जैसे सीधा बनाते हैं, knit करेंगे पूरी रो को। तो इसको आप सीधा बना करके कंप्लीट कर लीजिए और Wrong side से आपने रो फोर उल्टी बना लेनी है। तो अब देखिए रो फोर तक मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है, फोर्थ रो भी Wrong side से बना ली है। तो अब यही चार रो हम बनाते जाएंगे, यहाँ पर हमारा डिजाइन ओवर हो जाता है। अब यहाँ से फिर से हम रो वन से लेके रो फोर तक कंटिन्यू करेंगे और हमारा ये डिजाइन देखिए कुछ इस तरह से बनता जाएगा। देखिए कितना प्रीटी बन रहा है डिजाइन ये। सो बहुत ही प्रीटी बनता है डिजाइन, आप ट्राई करके जरूर देखिएगा। इसमें भी आपको इतना क्लियर नहीं दिख रहा है ये डिजाइन जितना ये रियलिटी में बनता है, रियलिटी में खूबसूरत जितना दिख रहा है। सो I hope आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज एक कमेंट करके जरूर बताइएगा। रो वन से लेके रो फोर तक ही आपने कंटिन्यू करना है, जितना भी आप डिजाइन डालना चाहते हो। सो।